जायानंदन श्री शनी देव को शीश नवाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुम को बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रोहों में सबसे पहले ये क्यूं पूजे जाते हैं शनी जी पूजे जाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सरताज शी शनी देव महराज नवग्रहों में है सेष्ट शनी जी लीला है महान शनी देव के चर्णों में तो जुकता ये जान नीलामबर के धारी है और वर्ण है इनका शान शरन में आने वालों के ये हरते कस्ट तमान रूप चतुर भुजशनी देव का जग से है नारा वाह थामली उसकी जिसने मन से पुकारा एक हात में त्रिशूल इनके दूजे में कुठा भगतों की नईया को करते भवसा गर से पाओ आओ तुमको अब इनकी लीला दिखलाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताच शीशनी देव महराज एक बार चिड़ गया था भगतों नोगें में संग्रान कौन है शक्ति शाली सब में कौन है सब से महाँ ब्रह्मा जी के पास गए फिर नब ग्रह थे सारे नयाय करो है ब्रह्म देव सब मिलकर पुकारे नब ग्रहों का जब प्रश्ण सुना ब्रह्मा जी चकराए क्या उत्तर दू ब्रह्म देव ये समझ नहीं पाए एक को स्रेश्च बताऊंगा तो दू जब गड़ जाए मैं नहीं पढ़ता इस जगडे में बला ये टल जाए विश्णू लोक की नब ग्रहों को वो राह बताते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताच शीशनी देव महराज नब ग्रहों के है सर्ताच शीशनी देव महराज विश्णु लोक में जाकर उनके संवक जोड़े हाथ हम सब में हैं कौन स्रेष्ट बतलाओ हमको बाओ विश्णु जी भी प्रश्ण का उत्तर दे नहीं पाए शिव लोक का रस्ता नवगा को वो बतलाए शिव लोक से भी नवग्रह जब हो गये थे निराज हार के नवग्रह आ गए सारे इंदरदेव के पास इंदरदेव ने मदद को फिर नारत जी को देखा नारायन नारायन जपते नारद ने बोला हे नवग्रों हम तुमरी सारी शंक मिटाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज नवग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज पृत्वी लोक में विक्रमदित नामक एक राजा है न्याया अधीश है न्याय पलक वो तो कहलाता है उसके न्याय के चर्चे तीनों लोकों में मश्यूम त्रिदेव भी इन की प्रशंसा करते हैं भरपूर आपके प्रशनों का उतर विक्रम ही दे पाएगा आप गहों में कौन सेस्ट है वही बतलाएगा नारद जी की बात सभी की समझ में थी आई पित्वी लोक की राज सभी ग्रहों ने थी पाई सारे मिलके विक्रम के दरबार में जाते हैं क्यों है इतने शक्ती शाली तुमको बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं नब ग्रहों के है सर्ताज शी शनी देव महराज नब ग्रहों के हैं सरताज, शीशनी देव महराज सारे ग्रह फिर मिलकर उसके राजम जाते हैं नब ग्रहों के चर्णों में राजा शीश नवाते हैं राजा ने फिर नब ग्रहों का था सतकार किया वह आने का नब ग्रहों से कारण पूछ लिया हमने तुमारे न्याय के चर्चे राजा हैं सुने इसलिए हम तुमरे राज की राहे हैं चुने हम सब में से कौन सेष्ट है राजा बतलाओ हमरे मन की शंका विक्रम अब तो मिटाओ उनकी बात सुनी राजा विक्रम मुसकाते क्यों है इतने शक्ति शाली हम तुमें बताते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शीशनी देव महराज आपके मन की शंका को तो मैं सुल जाता हूं नवग्रहों में कौन सेष्ट है ये बतलाता हूं सामने नो धातूं के आसन हमने रखवाएं जिसको जो धातू पसंद हो उस पे बैट जाएं सूर्यन सोना चंद्रन मोती गुरू न लिया पुकरा बुधने पन्ना शुक्र नहीरा मंगल मुगाता शनी देव को लोहा प्रियता लोहा अपनाएं लोहे के आसन पे शनी जी आके बैट धाएं विक्रम बीच सभा में फैसला देने आते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवग्रहों के है सर्ताज शीशनी देव महराज आप सभी में कौन स्रेष्ट है कहना है असान आप सभी की शंका का मैं करता समाधान सबसे स्रेष्ट है धातू जिसकी सबसे वो महाँ सबसे मलिन धातू वाला सबसे नीचे लो जाँ सोने के आसन वाले सुर जी सबसे पहले आएं लोहे के आसन वाले शनी जी अंतिम कहलाएं शनी देव अपमान ये अपना सह नहीं पाएं ट्रोधित होकर शनी देव ने वचन ये सुनाएं हे विक्रम हम तुम अपनी शक्ती दिखलाते हैं क्यूं है इतने शक्ती शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नवग्रहों के है सरताच शीशनी देव महराज शनी देव ने वक्र द्रिष्ट फिर राजा पर डाली राज पाट सब छीन लिया और हालत बुरी करी वन में भटकने को राजा फिर तो मजबूर हुए भूक प्यास से हुए व्याकुल एक तेली के पास गए कुछ खाना दो और पानी दो तेली दया करो काम करूंगा तुमरे घर में कोई काम दे दो रूखा सूखा खाना दिया और भूसी में पानी बैल की जगा कोलू खिचवाओं मन में थी ठानी विक्र मदिति से कोलू अपना वो हकवाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं नव ग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज नव ग्रहों के है सरताज शीशनी देव महराज मेहनत देख के विक्रम की से ठानी को दया आई एक रात को खाने पर दिया उनको बुलवाई हर कीमती से ठानी ने खूटी पर टांगा शनी देव अपने मन में ये विचार था ठाना अपनी महानत विक्रम को मैं अब दिखलाऊंगा चोरी का इल्जाम इस पर मैं दलवाऊंगा से ठानी का हार खूटी ने फिर निगल लिया तेली ने फिर विक्रम को जेलों में डलवा दिया हाथ पेर तुडवाने की फिर सजा दिलाते हैं क्यूं है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नब ग्रहों के हैं सर्ताज शीशनी देव महराज हाथ पेर तूटे विक्रम के दुख गना पाया शनी देव की शक्ति क्या है उसे समझ आया सच्चे मन से शनी देव का उसने किया आराधन नब ग्रहों में तो आप स्रेष्ट हो करता मैं वंदन जैसे ही विक्रम नशनी की शक्ति को था माना वक्र दृष्टी हटाई शनी ने फल दिया मन मानो पहला सा स्वारूप राज और पात सभी लोटाया विक्रम दितन शनी देव का जै जैकार लगाया चंदन कहता शनी देव भव पार लगाते हैं क्यों है इतने शक्ति शाली तुमको बतलाते हैं हम कता सुनाते हैं नब ग्रहों के है सरताज, शीशनी देव महराज नब ग्रहों के है सरताच शीशनी देव महराच